नमस्कार! दोस्तों जय मातादी आज का विशय बहुत ही समवेधनशील और चौकाने वाला है। आपके चारों और दुश्मन हो सकता है और आपको इसका अंदाजा भी नहीं होगा। आपके घर में ही एक गदार चुपा है जो आपकी मौत का जाल बिछा रहा है। यह व्यक्ति आपका सबसे बड़ा दुश्मन है और जब मैं इसका नाम बताऊंगा तो आप सच मुझ हक्के बखके रह जाएंगे। मुझे पता है कि यह सुनकर आपको बहुत धक्का लगेगा, क्योंकि यह व्यक्ति आपके बहुत करीब है। ये व्यक्ति ऐसा है जिस पर आपने सबसे ज्यादा भरोसा किया होगा। लेकिन वही व्यक्ति आपको बहुत बड़ा धोखा देने वाला है। वो आपकी संपत्ती पर राज करना चाहता है और आपको खून के आंसू रुलाने की साजिश कर रहा है। आपके इस दुश्मन ने आपके खिलाफ बहुत खतरनाक टोने टोटके कर रखे हैं। मुझे पहले भी कई दुश्मनों के बारे में बताया है। लेकिन आज मैं जो सच्चाई बताने वाला हूँ वो आपके रोंगटे खड़े कर देगी और आपकी नीदें उड़ा देगी। आप शायद अभी तक नीद में थे। लेकिन अब समय आ गया है कि आप जाग जाएं और सतर्क हो जाएं। इस समय बहुत ही नाजुक समय चल रहा है। अगर आपने थोड़ी सी भी लापरवाही कर दी तो आपका यह दुश्मन आपको बहुत बड़ी शिकस्त दे देगा और आपको पूरी तरह से बरबाद कर देगा। आपको सावधान रहना होगा और अपने चारों और नजर रखनी होगी। आपके इस दुश्मन का असली चहरा पहचानने के लिए आपको अपनी आँखें खोलनी होगी। यह व्यक्ति आपके ही घर में है। आपके ही परिवार का हिस्सा है या आपका करीबी दोस्त हो सकता है। जाल बिछा रहा है, मुझे पता है कि यह सब सुनकर आपको बहुत धक्का लग रहा होगा, लेकिन यह सच है, आपको सतर्क रहना होगा और इस व्यक्ति की पहचान करनी होगी, यह व्यक्ति आपके बहुत करीब है, इसलिए आपको बहुत ध्यान से काम लेना होगा, यह व्य पर नजर रखनी होगी। अगर आपको किसी की हरकतें संदिक्ध लगे तो उसे नजदीक से जांचे और उसकी गतिविधियों पर नजर रखें। आपको अपने दुश्मनों को पहचानना होगा और उनसे दूर रहना होगा। लेकिन दोस्तों अगर हमारे उपर कोई मुसीब नहीं रहती। इनको सबसे ज्यादा उसके परिवार की फिक्र होती है और आप भी कुछ ऐसे ही हैं। आप अपनी परवाह नहीं करते। सबसे ज्यादा आप अपनी परिवार की परवाह करते हैं। लेकिन आपको मैं बता दूं कि आपका जो यह दुश्मन है आपके घर के उपर ही वार कर रहा है, आपके घर के लोगों के उपर ही टोना टोटका कर रहा है। आज मैं इसकी सारी सच्चाई बताने वाला हूँ और एक खास महा उपाय बताऊंगा इस दुश्मन से बचने का क्योंकि अगले 48 घंटों में एक बहुत बड़ी घटना आपके साथ होने वाली है और इस घटना को अंजाम यह आपका छुपा हुआ दुश्मन देने वाला है दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यह जो पांच दिन है आपके जीवन के सबसे महत्वपूर्ण दो दिन होंगे दोस्तों आपको बहुत सावधान भी रहना पड़ेगा अपनी नजरों को चौकनना भी रखना पड़ेगा इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा उस मंत्र मंत्र इस दुश्मन ने फूंका है सारी सचाई मैं आज बाहर लाने वाला हूँ वशुरुवात से लेकर आखिरी तक मेरे साथ बने रहिएगा देखिये दोस्तों भगवान श्री कृष्ण का यह ज्यान अगर आपको अच्छा लगा हो सच्चा लगा हो तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें और इनके लिए कमेंट बॉक्स में लिख दें जैश्री कृष्णा राधे राधे तो आईए दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं कि आने वाले फाइव किलो के अंदर भगवान भोलेनात और मां लक्ष्मी के आशीरवाद से जीवन काल में कौन-कौन से बड़े चमतकार कौन-कौन सी बड़ी-बड़ी खुशखबरी है मिलने वाली है मेरे दोस्त इस समय ग्रह गोचर आपके लिए उत्तम स्थिती बना रहा है दोस्तों समाज या फिर परिवार में आपका समय मान सम्मान बढ़ेगा भाईयों के साथ-साथ चल रहा कोई विवाद भी समय समाप्त हो रहा है दोस्तों इस समय संबंध द्वारा वधू हो जाएंगे और आपका रुका हुआ वसरकारी काम जो है इस समय बनने का उत्तम समय है अनुकूल परिस्थिती है आपके लिए इस समय आपका सभी रुके हुए काम बनने वाले इसके साथ ही दोस्तों इस समय अगर आपकी सावधानी को लेकर बात करें तो दोस्तों इस समय अत्यधिक भावुक्ता की वजह से नुकसान दायक स्थिती बन सकती है ये भावुकता के लिए नुक्सान दायक हो सकती है तो उस पर ध्यान दें इस समय कोई भी निर्णय प्रैक्टिकल होकर यह यह आपके लिए बहतर होगा दिल की वज़ह दोस्तों इस समय आपको दिमाग से निर्णय लेना आपके लिए उचित रहेगा तो दोस्तों इस बात पर आपको इस समय गौर करना चाहिए अगर घर में कोई निर्णय संबंधी कार्य चल रहा हो तो दोस्तों उन्हें विज्ञान आने जैसी आशंका भी लग रही है इसके उपरांत दोस्तों यह समय आपके लिए जो समय होगा दोस्तों आपको बता दें कि पैसे से संबंधित समस्याएं कम होने लगेंगी फिर भी दिन की शुरुवात में कुछ बड़ा सा आपका जो खर्चा हो सकता है दोस्तों यह आपका आत्म विश्वास भी समय कम कर सकता है दोस्तों नकारात्मक परिस्थितियों से बाहर निकलने का प्रयास करें ये आपके लिए बहतर होगा इसके उपरांत दोस्तों, यह समय आपके लिए जो समय होगा दूसरा आपको बता दें कि अपनी दिन चर्या तथा व्यवहार में कुछ परिवर्तन भी आप लेंगे सभी कार्यों को व्यवस्थित रूप से करने में तथा संभावना बनाए रखने में काम्याब रहेंगे दोस्तों आपको बता दें कि निवेश संबंधी मामलों पर अधिक ध्यान के इंद्रित रखा है क्योंकि यह समय धंधा परिस्थितियां बनी हुई है इसके उपरांत दोस्तों यह समय परिवार के सदस्यों को उनके तरीकों से कार्य करने ही दें कि आपके लिए बहतर होगा तथा उनका सहयोग करें दोस्तों इंच उनका आत्मबल बढ़ेगा घर के किसी वरिष्ट सदस्यों के स्वास्थे को लेकर चिंता भी रह सकती है तथा कुछ महत्वपूर्ण काम भी समय रुख जाएंगे इसके उपरांत दोस्तों इस समय किसी बात पर जरूरत से अधिक विचार करने की तरह से जन्मों का फाइदा उठाना हो सकता है तो आप मौकों का फाइदा नहीं उठा पा रही और काम नहीं कर पा रहे हैं दोस्तों अधिक संयम रखना भी आपके लिए समय हानिकारक हो सकता है इसलिए दोस्तों वक्त पर निर्णय लेना भी समय आपको सीखना चाहिए इसके उपरांत दोस्तों ये समय आपके लिए जो समय होगा आपके दिन चकली जिस समय होगा दोस्तों आपको बता दें कि अगर घर में नवीन या फिर रखराखाव संबंधी कुछ योजनाएं बन रही हैं तो दोस्तों उसे क्रियानवित करने का उचित समय होगा इस समय फाइनेंस से संबंधित महत्वपूर्ण निर्णय की भी सकारात्मक परिणाम आपको मिलेंगे दोस्तों वह परिवारों के साथ में कुछ मनोरंजन संबंधी प्रोग्राम भी बन सकते हैं जिससे मन आपका प्रोफाइल हित रहने वाला है इसके उपरांत दोस्तों अपनी भावुकता और उदिता पर आपको संयम रखना चाहिए कोई आपकी इन कमजोरियों का फाइदा उठा सकता है इस बात पर आपको इस समय गौर करना चाहिए किसी के साथ भी बहुत अधिक विवादों में आप ना पड़े और अपने काम से ही आप मतलब रखें दोस्तों इस समय इन बातों पर आपको गौर करना चाहिए रिस्क लेने की प्रवृत्ती से आपको उस समय दूर है कि आवश्यक्ता होगी इसके बाद सोते समय आपके द्वारा नए व्यापार में लिए गए जो भी प्रथम है उनमें किसी के द्वारा वादा भी डाली जा सकती है इसलिए दोस्तों की काम में संबंधित बातों की चर्चा आप किसी और से ना करें जीवन में आगे बढ़ने के लिए मित्र परिवार से कुछ आप सहयोग भी ले सकते हैं उनका महत्वपूर्ण सहयोग आपके लिए बहुत ही भाग्यशाली रहेगा अपेक्षा के अनुसार आप इस समय उनका साथ न प्राप्थ होगा इसके उपरांत दोस्तों यह समय आपके लिए जो समय होगा दोस्तों आपको बता दें कि बच्चे की किसी समस्या का समाधान भी मिलने से तनाव से आपको राहत मिलेगी बड़े बुजर्गों का आशीरवाद वो मार्ग दर्शन आपके लिए समय भाग्य में व्रिध्धि करेगा दोस्तों आपके कार्य कुशलता में भी इस समय बढ़ोतरी होने वाली है घर में कोई मांगलिक आयोजन संबंधी कार्य भी संपन्न हो सकता है अगर दोस्तों इस समय खर्चों पर नियंतरण नहीं रखेंगे तो आपका बजट गड़बड़ा सकता है तथा दोस्तों अपनी उर्जा का सकारात्मक उपयोग करें घुस्सा और जल्दबाजी करना आपके लिए इस समय आपके बंते कारियों में भी वृद्धि में डाल सकता है शुक्र पर ध्यान दें इस समय आर्थिक मामलों में भी अधिक से अधिक ध्यान देने की जरूरत होगी इसके उपरांथ दोस्तों आपको बता दें कि इस समय स्वभाग्य जो अ हूँ आपके लिए फायदे मंद है ऐसे स्वभाव में बदलाव लाना आपके लिए समय संभव होगा अपनी परसनेलिटी को बदलने के लिए किये गए प्रयास आपको सफलता दिलाएंगे परिवार के प्रति आपके जिम्मेदारियों को पूरा करने की आपकी कोशिश समय आपके द्वारा की जा सकती है इसके उपरांत दोस्तों इस समय अगर आपकी करियर को लेकर बात करें अर्थाद व्यवसाय की तो दोस्तों इस समय अपने कार्यक्षेत्र में जो नई नीतियां और योजनाएं बनाई हैं उन पर पूरी महनत से काम करें दोस्तों आने वाले दिनों में आपको लाब किसे पी-म में देखने को मिलेंगे कम्प्यूटर तथा मीडिया से जुड़े व्यवसाय में नए अवसर भी आपको प्राप्त होंगे इसके उपरान दोस्तों ये समय आपके घर की जिसमें होगा तो आपको बता दें कि इस समय कार्यक्षेत्र में अपनी योजनाओं तथा कार्य प्रणाली को सीक्रेट रखें अन्यता कोई कर्मचारी ही आपके सूचना लीक कर सकता है दोस्तों इस समय नौकरी में परिस्थितियां बहुत ही अनुकूल बनी हुई है दोस्तों ओन्फिस में भी शांतिपूर्ण तथा पॉजिटिव वातावरन बना रहेगा इसके साथ ही दोस्तों इस समय होटल इंडस्ट्री से जुड़े जो भी लोग हैं अपने व्यवहार को आगे बढ़ाने की कोशिश करेंगे और मैं आपको सफलता मिलेगी और मार्केटिंग के नए मार्ग भी आपको इस समय अपने होंगे इसके साथ दोस्तों इस समय आपके करियर की जिस समय होगा दोस्तों आपको बता दें कि यह समय कोई भी लिया फिर लेन देन संबंधी कार्य बहुत ही अधिक सावधानी से करें दोस्तों किसी के द्वारा विश्वास घात होने की आशंका भी बढ़ रही है साथ ही किसी ओन अर्डर के रुख जाने से भी आपका नुकसान हो सकता है और यह नुकसान आपको इस समय शहर भी करना पड़ सकता है इसके उपरांत दोस्तों इस समय आपके करियर के लिए जो समय होगा आपके व्यवसाय के लिए जो समय होगा दोस्तों आपको बता दें कि मीडिया संबंधी बिजनेस में कोई नहीं उपलब्धी भी आपको हासिल होगी कला और रचनात्मक कारियों से संबंधी लोगों को कोई नया अनुबंध में समय मिलने की संभावना बढ़ रही है स्टॉक मार्केट से जुड़ा जो भी लोन है इस समय आपको सावधान रहने की आवश्यक्ता होगी इस प्रांतों से समय अगर आपकी लव लाइफ को लेकर बात करें अर्थात आपके पारिवारिक जीवन की तो दोस्तों इस समय पती-पत्नी के संबंध मधुर रहेंगे इस समय होगा दोस्तों आपको बता दे की पती-पत्नी के बीच चल रही गलत फहमी दूर होगी संबंधों में पूना दर्ध होता है घी घर में भी व्यक्ति का रिष्टा तय होने की संभावना इस समय बन रही है इसके साथ ही दोस्तों इस समय आपकी लव लाइफ इज उस समय उनका दोस्तों आपको बता दूँ कि प्रेम संबंधों में पारिवारिक स्वीकृती भी मिल जाएगी तथा पती-पत्नी के बीच भी भावनात्मक संबंधों और अधिक मजबूत करेंगे इसके साथ दोस्तों अगर आपकी लाइफ के लिए बात करें आपके पारिवारिक जीवन के लिए यह समय होगा दोस्तों आपको बता दें कि परिवार में सुख शान्ती भी बनी रहेगी घर के बड़े बुज़ुर्गों का आशीरवाद और आपके वातावरन को शुद्ध में बना कर रखेगा इसके प्रांतों से कि अगर आप विश्वास को ले जाने की हेल्प को लेकर बात करें तो दोस्तों इस समय ज्यादा तक आप व नकारात्मक विचारों की वजह से मनोबल में कमी आप महसूस कर सकते हैं सकारात्मक लोगों के चरित्र में रहे तथा उत्तम साहित्य पड़ें दोस्तों यह आपके सेहत के लिए समय बहतर साबित होगा दोस्तों आशा करते हैं कि वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी